हालो दोस्तों कैसो वाफस बाशा करता हूँ कि सब अच्छे होंगे तो चलिए ये इस्टार्ट करते हैं आज की वीडियो और आज की वीडियो में हम करने वाले हैं यूटेट पेपर फस्ट और पेपर फस्ट में करने वाले हम बाल विकास एवं शिक्षन विज्ञान के 30 प् अच्छेव और प्रश्ण के दे दिया है तो ज्यादा ड्याख्या करने की क्या है अब ज़रौत नहीं है सीधर प्रशन पढ़ेंगे प्रश्ण के बताएंगी कि प्रश्ण नंबर एक का आंसर हो जाएगा बी तो जाए बढ़ते हैं अगले प्रस्ण की आंसर B प्रष्टन नंबर 2 का जो आंसर है आंसर भी क्या हो जाएगा B और हम जो ये सैट कर रहे है ये सैट भी कौन सा है B ही सैट का हम क्या कर रहे है analyzation कर रहे है तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रष्ट की ओर अगला जो दुस्त बढ़ते हैं वो है प्रस्ट नमबर चार और प्रस्ट नमबर का चार का उत्तर हो जाएगा बहुत संबेदी बढ़ते हैं अगले प्रस्ट की और अगला जो प्रस्ट है प्रस्ट नमबर पांच और प्रस्ट नमबर पांच का क्या हो जाएगा चलिए बढ़ते हैं अगला प्रस्न की और अगला जो दूस्तो प्रस्न है प्रस्न नमबर 7 और 7 का जो सही आंसर हो जाएगा वो जाएगा संबेदी इसमिर्ती बढ़ते हैं अगला प्रस्न की और अगला जो प्रस्न है प्रस्न नमबर 8 आट का जो सही उत्तर हो जाएगा, हो जाएगा, option number C, पस्ट और सेकंड, दोनों, इसलिए C, सही उत्तर हो जाएगा, तो चलिए बढ़ते हैं, अगले प्रस्न की और, अगला जो प्रस्न है, प्रस्न number 9, और 9 का सही आमसर हो जाएगा, उपर्योक्त सभी, तो चलिए, बढ़त हैं, अगले प्रस्न की और, अगला दोस्तो प्रस्न है, प्रस्न number 10, और 10 का सही उत्तर हो जाएगा, option number C, इसका सही उत्तर हो जाएगा, चलिए बढ़ते हैं, अगले प्रस्न की और, अगला जो दोस्तो प्रस्न है, प्रस्न है, प्रस्न number 11, ग्यारा का, जो सही आंसर हो मांतलन सही option हो जाएगा, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रस्न की और, अगला जो प्रस्न है प्रस्न नमबर 13, और 13 का जो दोस्तों सही उत्तर हो जाएगा आंतरीक रूप से अभी प्रेरित, बढ़ते हैं अगले प्रस्न की और, अगला जो प्रस्न है प्रस्न नमबर 14, 14 का सह सही उत्तर हो जाएगा आत्मसिद्धी, बढ़ते हैं अगले प्रस्ण की और, अगला जो दूस्तो प्रस्ण है प्रस्ण नमबर सोला और सोला का सही आंसर हो जाएगा, अभी छमता को, बढ़ते हैं अगले प्रस्ण और अगला जो प्रस्ण है प्रस्ण नमबर सत्रा सत्रा का जो सही answer हो जाएगा हो जाएगा option number C सही उत्तर हो जाएगा तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रस्न की और अगला जो दोस्तों प्रस्न है प्रस्न number 18 18 का सही answer हो जाएगा दोस्तों अड्रेगिस्तान में काटे क्यों होते हैं जब आप इस प्रकार का क्या है प्रस्ने पूछेंगे तो आप क्या कर सकते हैं बच्चों की आउधारना की समझ की समझ का क्या कर सकते हैं परिक्षन में परियुक्त इस प्रकार की बिली करेंगा तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रस्न की और अगला जो दोस्तो प्रस्ण है प्रस्ण नमबर अट 19, 19 का जो सही आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रस्ण की और अगला जो प्रस्ण है प्रस्ण नमबर 20 और 20 का जो दोस्तो सही आंसर हो जाएगा ओप्सिन नमबर C ये नहीं, option number C, इसका क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा, तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अगले प्रस्ण की और, अगला जो दोस्तों प्रस्ण है, प्रस्ण number 21, 21 का सही आमसर हो जाएगा, option number B, तो चलिए चलते हैं, अगले प्रस्ण की और, अगला जो प्रस्ण है प्रशन नमबर 22, और 22 का जो सही आंसर हो जाएगा, सही उत्तर, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रशन की और, अगला जो दूस्तों प्रशन है, प्रशन नमबर 23, और 23 का हम सही आंसर देख लेंगे, कि सही आंसर क्या हो जाएगा, 23 का हो जाएगा, C आंसर सही, तो चलिए बढ अगला जो दोस्तों प्रस्ट है प्रस्ट नंबर 25 और 25 का सही आंसर हो जाएगा उप्सिन नंबर 25 का सही उत्तर हो जाएगा तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रस्ट की और और अगला जो प्रस्ट है प्रस्ट नंबर 26 तो 26 का जो दोस्तों सही आंसर हो जाएगा अहम भाव तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रस्ण की और अगला जो दुस्तो प्रस्ण है प्रस्ण नमबर 27 और 27 का क्या हो जाएगा कूल वर्ग किसी दानत के अनुसार क्या समाज के नियमों का कानून के आधार पर इसका सही उत्तर हो जाएगा तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रस्ण की और अगला जो दुस्तो प्रस्ण है प्रस्ण नमबर 28 और 28 का सही उत्तर हो जाएगा कूल वर्ग इसका सही उत्तर हो जाएगा चलिए बढ़ते हैं अगले प्रस्ण के और अगले प्रस्ण है प्रस्ण नमबर 29 अगला जो दूस्तों प्रस्ण है प्रस्ण नमबर 29 और 29 का सही आमसर हो जाएगा कथन सत्य है और उसकी ब्याक्ष्या भी सत्य है चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न के और ये आज के लिए अंतिम प्रश्न होगा वर अंतिम प्रश्न का उत्तर भी हम जान लेते हैं इसका जो सही उत्तर हो जाएगा option number D, तो दोस्तों अगर आप वीडियो में हमारे चैनल पर पहले बार हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब करें और आगे सीटेट की तयारी के लिए हमसे जरूर जुड़ें तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही धन्यवाद